चलिए ये तो बुद्दा हो गया एक और मुद्दा बहुत मजबूती से अब चर्चा का विशय बन गया है कि जीतन रामाजी लगतार जो बयान दे रहे थे कि कोडिनेशन कमिटी बननी चाहिए और भी कई तरह की बाते हैं उन्हें लग रहा था कि एक साथ बैठ करके बातों को हल कर लिया जा सकता है सत्ता में बैठे जो भी लोग हैं इन सब बातों के बाद निटीश कुमार जी दिल्ली जाने से पहले जीतन रामाजी जी से बात घंटों करते हैं उसके बाद बाहर निकल कर कि चुपी साथ लेते हैं और फिर अब दिल्ली में निटीश कुमार है औ जीतनामाजी भी दिली प्रस्थान कर गया है इसके पीछे क्या राज नेतिक साजी से या जो आपके पार्टी के तरफ से कहा जा रहा है कि वो अपना इलाज के लिए गया है देखिए आप में देखा था कि कुछ दिन पहले नेताओं से उनके मुलाकात भी होगी इसके कोई CIC माइनी नहीं है कहां यह जा रहा था कि जितनामाजी जी ने खुद ही एक नीजी चैनल से बातचीत के दोरान कहा था कि वो चाहते हैं कि प्रधान मंतरी नरंद मोदी के से मिलें और मिल करके बहुत सारी बातें करनी हैं वो करें क्या समय मिल गया है समय मिलने के आज कुस्ती हो जाएगी हमें लगता है 11.30 बजे बातचीत फाइनल हो जाएगा और अगर से जाएगा है तो निसंदे दलितों के अकलियतों के मजलुमों के मामले पर वो बातशीत करना चाह रहे हैं तो एक ऐसे मुद्धे हैं जो आज के परिपेक्ष में बहुत जरूरी और लास्मी है जैसे कि नीजी शेत्रों में आरक्षन का मामला है सारी जितनी गौर्मिंट औरिजिशन है गौर्मिंट के डिपार्टमेंट से जहां नौकरिया निकलती हैं वो तमाँ धीरे धीरे नीजी करण की तरफ जा रहा है तो वैसी रिधी में नीजी शेत्रों में आरक्षन की जो उनकी डिमांड है वो बहुत बढ़ी डिमांड है तो ये तमकई एक मामले हैं को लेकर कि वो प्रदान मंत्री से बातशीत करना चाहते हैं वक्त वांगा है अगर वक्त मिलेगा तो निसंदे तेश की आम आवान की जो समस्याएं हैं उससे मानी प्रधानुटी को रूबरू करवाएंगे। मिलने जाएंगे ऐसी कोई बात चीते हैं लाद पिशाद्यादुजी से कोई मुलाखात का कोई प्रोग्राम जिक्स नहींगे। 9386 816 700 धन्यवादु